हेलो भाइयों, कैसे हो आप सब? मैं हूं Priyansh. तो भाई आज हम आपके लिए लेके आ चुके हैं Hyundai i20 N Line। अगर आप Sports Car के शौकीन हैं तो आप जा सकते हैं इस कार की तरफ। इसमें आपको दो वेरिएंट्स ऑफर किए जाते हैं, N six and N eight। और अभी आप देख रहे हो इसके N eight top model variant को। शुरुआत की जाए इसकी प्राइसिंग से तो ये वेरिएंट आपको पड़ता है बारह लाख सोलह हज़ार का एक्स शोरूम। और अभी मैं हूँ S S Hyundai electric Vip road Lucknow के अंदर। यहाँ पर आपको पड़ती है चौदह लाख की ऑन रोड Lucknow. और अभी आपके सामने पोलर व्हाइट कलर, इसके अलावा starry night, thunder blue, titan grey and dual tone का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है। स्टार्टिंग प्राइस की बात की जाए दस लाख उन्नीस हजार एक्स शोरूम और बारह लाख इकतीस हजार Top Model. इंजन स्पेसिफिकेशन की बात की जाए तो यहाँ पर आपको मिलता है वन लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन जो आपको निकाल देता है एक सौ अठारह बी एच पी की पावर, एक सौ इकहत्तर एन एम का टॉर्क और बीस तक की माइलेज आपको मिलती है इसके टर्बो पेट्रोल इंजन में। और अभी आपके सामने डी सी टी ट्रांसमिशन, इसके अलावा I am T का भी ऑप्शन है आपके पास। तीन साल और एक लाख किलोमीटर की आपको वारंटी दी जाएगी Hyundai की तरफ से। कार की चाबी की बात की जाए तो यहाँ पर आपको स्मार्ट की ऑफर की जा रही है। पीछे आपको मिलती है Hyundai की ब्रांडिंग। यहाँ पर आपको लॉक अनलॉक, बूट ओपनिंग का ऑप्शन एंड सायरन का बटन मिल जाता है। और जब आप कार को लॉक अनलॉक करते हैं आपके ओ आर फोल्ड अनफोल्ड हो जाते हैं, जिससे आप पता कर सकते हैं कार आपकी लॉक है कि अनलॉक है दूर से। चलिए शुरुआत करते हैं इसके एक्सटीरियर से। फ्रंट प्रोफाइल की बात की जाए तो यहाँ पर आपको मिलने वाली है 1.7 मीटर की चौड़ाई और सामने से आपको काफ़ी स्पोर्टी से लुक्स मिलते हैं इसके N Line में। एंड यहाँ पर आपको सामने की तरफ काफ़ी सारा ग्लॉसी ब्लैक फिनिश भी ऑफर किया जाएगा। नाइट विजिबिलिटी की बात की जाए तो यहाँ पर आपको दिए जा रहे हैं ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स। यहाँ मिलता है आपको प्रोजेक्टर का सेटअप, ऊपर आपको दी जाएगी डीआरएल की प्लेसमेंट, साइड में आपको i20 की बैजिंग एंड यहाँ मिलती है आपको इंडिकेटर की प्लेसमेंट। नीचे की तरफ आते हैं, यहाँ आपको दिए जाएंगे प्रोजेक्टर फॉग लैम्प्स एंड पूरा ग्लॉसी ब्लैक फिनिश आपको ये पार्ट दिया जाएगा। नीचे आपको मिल जाती है रेड फिनिशिंग, यहाँ मिलता है आपको टोइन हुक का ऑप्शन। फ्रंट की ग्रिल में आपको दी जाएगी N Line की बैजिंग एंड ये जो ग्रिल है पूरी ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में आपको मिल जाती है। सेंटर में आपको मिल जाता है Hyundai का लोगो। तो जब आप सामने से बैठ के देखते हैं तो ऐसा कुछ आपको फ्रंट फेशिया नजर आने वाला है। ग्राउंड क्लियरेंस की बात की जाए 170 mm का आपको दिया जा रहा है। खराब रास्तों में थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी बट आप हाईवे पे जब ड्राइव करेंगे तो काफ़ी बढ़िया आपको फील होगा इसके इंजन से। ये इसका पूरा बोनेट एरिया, यहाँ पर आपको मिलती है काफ़ी कर्व से डिजाइन, जिससे काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी से आपको मिलते हैं लुक्स। सामने के विंडशील्ड का साइज काफ़ी बड़ा सा है, यहाँ मिलता है आपको dual wiper with dual washer का सेटअप। रूफ में आपको दिया जाएगा सनरूफ, पीछे शार्क फिन एंटीना। ये तो होगी कार के फ्रंट प्रोफाइल की बात। अब चलते हैं साइड प्रोफाइल की तरफ। साइड से देखते हैं n8 वेरिएंट को। तो साइड में जब आप आते हैं तो यहाँ पर आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में ओ आर वी एम्स, नीचे आपको रेड फिनिशिंग, रेड कैलिपर्स भी ऑफर किए जाएंगे इसके अलॉय व्हील्स के अंदर। ये हैं अलॉय व्हील्स जो आपको दिए जाएंगे 16 इंचेस के। रेड मिलते हैं आपको कैलिपर्स, यहाँ मिलता है आपको ड्यूअल टोन में अलॉयस, यहाँ मिलती है आपको एन की बैजिंग। इतना मिलता है आपको सस्पेंशन का स्पेस। सीएट के टायर है। टायर सेक्शन की बात की जाए तो यहाँ पर आपको 195, 55, 8, 16 का मिलता है पूरा टायर सेक्शन।
डोर्स के नीचे आपको दी जाती है glossy black finish red finishing के साथ। फेंडर्स पे आपको मिल जाती है एन लाइन की बैजिंग। अब बात कर लेते हैं कार के साइड मिरर की, तो यहाँ पर आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में ऑटो फोल्डेबल मिरर्स ऑफर किए जाएंगे। इसमें आपको दी जा रही है इंडिकेटर की प्लेसमेंट एंड नीचे आपको मिल जाती है एक व्हाइट लाइट जो आपको रात के टाइम काफ़ी ज़्यादा मदद करेगी। ए पिलर की बात की जाए वो आपको मिल जाता है बॉडी कलर पे पूरा का पूरा। रूफ में आपको दी जाएगी सनरूफ। बी पिलर की बात की जाए ये मिलता है आपको मैट ब्लैक फिनिश में। डायमेंशन वाइज देखते हैं तो यहाँ पर आपको 3.9 मीटर की लेंथ, 1.7 मीटर की विड्थ एंड 1.5 मीटर की हाइट ऑफर की जा रही है। व्हील बेस की बात की जाए तो नीचे से अगर बैठ के देखते हैं 2580 mm का आपको दिया जा रहा है। स्पेस भी आपको काफ़ी ज़्यादा मिलेगा इसके कैबिन में। टेल लैम्प से जस्ट अटैच आपको मिलता है फ्यूल फिलर कैप और अगर आपकी कार अनलॉक है तो आप यहीं से ओपन कर सकते हैं एंड यहाँ पर आप फिल करा पाएंगे अपना फ्यूल। तो ये तो हो गई साइड प्रोफाइल की बात। टेल लैम्प से आपको मिल जाती है i20 की बैजिंग। अब बात कर लेते हैं कार के रियर प्रोफाइल की, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में आपको पूरी किट ऑफर की जा रही है जो काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी सी लग रही है देखने में। विंग शील्ड का साइज काफ़ी बड़ा से यहाँ पर रखा गया है। साइड में आप ये जो पूरी किट देख पा रहे हैं ग्लॉसी ब्लैक फिनिश आपको पूरा पार्ट ये दिया जा रहा है। यहाँ मिलते हैं आपको high mount stop light, defogger आपको दिया जाएगा। यहाँ मिलते हैं आपको वाइपर्स। सेंटर में आपको मिल जाती है Hyundai की ब्रांडिंग, क्रोम एलिमेंट आपको मिल जाता है इसके टेल लैम्प्स में। नीचे आपको मिल जाती है i20 की बैजिंग, एन लाइन की बैजिंग। नीचे आपको दिए जाएंगे दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स। नीचे से अगर बैठ के देखते हैं यहाँ मिलती है आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में पूरी किट ड्यूअल exhaust के साथ। अब बात कर लेते हैं टेल लैम्प्स की, तो आपको एलईडी में ऑफर किए जा रहे हैं। यहाँ मिलती है आपको ऐसी कुछ डिजाइन, इसमें आपको इंडिकेटर, रिवर्स लाइट की प्लेसमेंट, नीचे आपको दिए जाएंगे रिफ्लेक्टर्स। अब बात कर लेते हैं कार के बूट स्पेस की, तो यहाँ पर आपको दिया जाएगा मैग्नेटिक बटन जिसको आप प्रेस करके अपने बूट को एक्सेस कर सकते हैं, जिसका बूट ओपनिंग एरिया एंड ये जो आप पार्सल ट्रे देख पा रहे हैं ये एडजस्टेबल है, आप इसको हटा भी सकते हैं अगर आपको स्पेस काफी ज्यादा चाहिए। बूट स्पेस की बात की जाए 311 लीटर का आपको दिया जा रहा है। साइड में आपको मिल जाता है एक लैंप, यहाँ मिलती है आपको स्पीकर की प्लेसमेंट एंड ये इसका पूरा डीप स्पेस। नीचे आपको दिया जाएगा स्पेयर व्हील टूल किट के साथ में। 100% फोल्डेबल सीट्स हैं। आगे आपको मिल जाता है लीवर जिसके थ्रू अपनी सीट को आप फोल्ड कर सकते हैं। ये तो हो गई इसके बूट स्पेस की बात। चलिए करते हैं बूट को बंद। अब बढ़ते हैं कार की पैसेंजर सिटिंग की तरफ, तो यहाँ पर आपको दिए जाएंगे बॉडी कलर पे डोर हैंडल्स। अगर डोर ट्रिम की बात की जाए तो यहाँ पर आपको मिल जाते हैं फुल ब्लैक फिनिश में डोर्स जो काफ़ी ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं देखने में एंड यहाँ पर आपको रेड फिनिशिंग भी ऑफर की जाएगी। यहाँ मिलता है आपको door opener, lock unlock, power window की कंट्रोल। नीचे आपको दिया जाएगा बॉटल होल्डर एंड यहाँ मिलती है आपको स्पीकर की प्लेसमेंट। रियर कैबिन स्पेस की बात की जाए तो काफ़ी ज़्यादा आपको मिलने वाला है एंड ये लेदर की सीट्स है पूरी की पूरी ब्लैक फिनिशिंग में आपको ऑफर की जाएगी। पीछे आपको मिल जाते हैं दो हेडरेस्ट जो कि एडजस्टेबल हैं। चलिए बैठते हैं कार के अंदर। मेरी हाइट पाँच फुट ग्यारह इंच के आसपास है। रियर कैबिन में बैठने के बाद इतना मिलता है आपको लेग में स्पेस, काफ़ी आराम से मैं यहाँ पर बैठा हुआ हूँ। कैबिन स्पेस तो काफ़ी अच्छा है इसका। एंड ये इसका फ्रंट आर्मरेस्ट जिसमें आपको मिल जाते हैं रियर के लिए दो एसी के वेंट्स। यहाँ मिलता है आपको एक चार्जिंग पोर्ट एंड थोड़ा सा मिलता है आपको स्पेस मोबाइल रखने के लिए। पीछे की बात की जाए तो ये इसके दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट, पीछे आपको दी जाएगी पार्सल ट्रे।
रियर में आपको एक आर्मरेस्ट भी ऑफर किया जा रहा है, जिसमें आपको कप होल्डर्स तो नहीं मिलते हैं, बट आप आराम से अपना हाथ यहाँ पे रख पाएंगे। रियर में आपको साइड में मिल जाते हैं ग्रैब हैंडल्स एंड यहाँ मिलती है आपको एक हेलोजन लाइट जिसको आप यहाँ से ऑन ऑफ कर पाएंगे। एंड ये इसकी सनरूफ जो कि इंडियंस को काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी। तो ये तो हो गई इसके पूरे रियर कैबिन की बात। स्पेस आपको काफ़ी अच्छा से यहाँ पर ऑफर किया जा रहा है। चलिए अब निकलते हैं कार के बाहर। ड्राइवर साइड डोर हैंडल्स की बात की जाए, यहाँ मिलता है आपको रिक्वेस्ट सेंसर जिससे आप अपनी कार को लॉक अनलॉक कर सकते हैं। डोर ट्रिम की बात की जाए तो फुल ब्लैक फिनिश में आपको दिए जाएंगे ड्राइवर साइड डोर्स। यहाँ पर आपको मिल जाता है डोर ओपनर, लॉक अनलॉक। इससे अपने आप ओआरवीएम को फोल्ड अनफोल्ड कर पाएंगे एंड यहाँ से कर पाएंगे आप एडजस्ट। ये इसका लॉक अनलॉक, चारों point control, child safety lock. Red finishing के साथ आपको दी जाएगी एक रेड लाइट। नीचे आपको मिल जाता है बॉटल होल्डर, थोड़ा सा स्पेस एंड यहाँ मिलती है आपको स्पीकर की प्लेसमेंट। फ्रंट कैबिन स्पेस की बात की जाए वो भी आपको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर दिया जाएगा। नीचे आपको मिल जाते हैं डीसीटी के पेडल्स, ब्रेक एंड एक्सेलरेशन। ये इसका आगे का डैशबोर्ड। फ्रंट की जो सीटिंग है इसमें भी आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट ऑफर किए जा रहे हैं एंड ये पूरी लेदर की सीट से काफ़ी बढ़िया सी। यहाँ पर आपको हाइट एडजस्ट, रिक्लाइन दोनों का मिलता है ऑप्शन। यहाँ से अपने आप बोनेट को ओपन कर पाएंगे। यहाँ मिलता है आपको काफ़ी सारे बटन्स। चलिए अब बैठते हैं कार के अंदर। ड्राइविंग सीट पे बैठने के बाद ऐसा कुछ आपको नजर आएगा सामने का डैशबोर्ड। चलिए करते हैं इग्निशन ऑन। यहाँ पर आपको दिया जा रहा है इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन, जिसको आप प्रेस करते हैं अपना इग्निशन ऑन कर सकते हैं। फुली डिजिटल आपको मिलता है क्लस्टर, सारी चेक लाइट, सारी इन्फॉर्मेशन इसमें मिल जाती हैं और अपनी एमआईडी को आप अपने स्टीयरिंग से ही कंट्रोल कर पाएंगे। यहाँ पर मैं प्रेस करता हूँ तो trip A, trip B, range, mileage and tyre pressure, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ से देख सकते हैं। यहाँ पर आपको दी जा रही है 220 के टॉप स्पीड। ये तो होगी कार के क्लस्टर की बात। कार के स्टीयरिंग की बात की जाए तो फुली ब्लैक फिनिश में आपको काफ़ी स्पोर्टी सा स्टीयरिंग ऑफर किया जाएगा, जिसमें आपको मिलती है काफ़ी बढ़िया सी ग्रिप। यहाँ मिलती है आपको एन की बैजिंग, Hyundai का मिलता है आपको लोगो, मल्टीमीडिया टेलीफोनिक के सारे कंट्रोल्स, क्रूज और एमआईडी के कंट्रोल्स आपको यहाँ पर दिए जाएंगे। स्टीयरिंग के पीछे आपको मिल जाते हैं पैडल शिफ्टर्स एंड यहाँ पर मिलते हैं आपको वाइपर के सारे कंट्रोल्स। यहाँ पर आपको दिए जाएंगे ऑटोमेटिक हेडलैम्प के सारे कंट्रोल्स। ये तो हो गई स्टीयरिंग की बात। डैशबोर्ड पर आपको मिल जाता है ट्रैक्शन कंट्रोल, यहाँ मिलता है आपको लाइट ट्रेवलर। इसी के साथ आपको नीचे पूरी रेड लाइटिंग ऑफर की जा रही है जो काफ़ी अच्छी लगती है रात के टाइम। सेंटर कंसोल की बात की जाए, यहाँ पर आपको मिलता है सवा दस इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम, जिसमें आपको Android Auto, Apple CarPlay, Blue Link, navigation जैसे काफ़ी सारे फीचर्स दिए जाएंगे। टोटल सेवन स्पीकर्स आपको मिलते हैं बोस के, तो साउंड आउटपुट आपको काफ़ी अच्छा यहाँ पर मिल जाता है। रिवर्स कैमरे की क्वालिटी दिखाऊं तो ये इसका रिवर्स कैमरा नेविगेशन के साथ पीछे आपको मिल जाते हैं दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स। ये तो हो गई इसके पूरे टच इंफोटेनमेंट सिस्टम की बात। नीचे आपको दिए जाएंगे दो एसी के वेंट्स, यहाँ मिलती है आपको हेजर लाइट जिसको आप यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं। नीचे आपको मिल जाते हैं एसी के सारे कंट्रोल्स, फुली ऑटोमेटिक आपको एसी दिया जाएगा इस वेरिएंट में।
12 वॉट का मिलता है आपको charging port, USB and USB charging ports दिए जाएंगे। नीचे आपको मिलता है वायरलेस चार्जर एम्बिएंट लाइटिंग के साथ। ये इसका पूरा गियर नॉब काफ़ी यूनिक डिजाइन में। यहाँ मिलते हैं आपको ड्राइविंग के सारे मोड्स, यहाँ मिलता है आपको बटन, ये इसका मैनुअल हैंड ब्रेक, यहाँ मिलता है आपको दो कप होल्डर्स, ये इसका फ्रंट आर्मरेस्ट, इसमें आपको स्पेस भी दिया जाएगा। सामने का जो डैशबोर्ड है वो भी आपको पूरा ब्लैक फिनिश में ऑफर किया जा रहा है। काफ़ी बढ़िया से मिलती है आपको डिजाइन। ऊपर की बात की जाए तो पैसेंजर साइड आपको मिल जाता है मिरर, ड्राइवर साइड की बात की जाए कोई मिरर आपको यहाँ पर नहीं मिलता है। सेंटर में आपको दी जाएगी दो हेलोजन लाइट्स, यहाँ मिलता है आपको सन ग्लास होल्डर, ये इसके सनरूफ के बटन, वन टच सनरूफ आपको मिलती है, एक बार प्रेस कर दिया आपकी सनरूफ ओपन हो जाएगी। एंड स्पेस भी आपको काफ़ी बढ़िया यहाँ पर दिया जाएगा, एक पर्सन आराम से निकल सकता है। एंड यहाँ पर इसको प्रेस करके आप बंद भी कर पाएंगे। ये इसका ऑटोमेटिक I R M जिसमें आपको ब्लू लिंक एस ओ एस के फीचर्स दिए जाते हैं। तो ये तो हो गई इसके पूरे इंटीरियर की बात। आपको कैसा लगा मुझे बताइएगा एक बार कमेंट्स में। चलिए अब करते हैं इग्निशन को बंद, निकलते हैं कार के बाहर, बात कर लेते हैं सेफ्टी फीचर्स के बारे में। तो इसमें आपको A B S with E B D, centre locking, power door lock, child safety lock, anti theft alarm, seat belt warning, engine immobiliser, crash sensor, speed alert, speed sensing, auto door lock, impact sensing, auto door lock और फ्रंट के मिलते हैं आपको दो एयर बैग्स। तो यही थी Hyundai i20 N Line अपने सेगमेंट की प्रीमियम हैचबैक कार। आपको कैसे लगी मुझे बताइएगा एक बार कमेंट्स में। प्राइसिंग का मैंने आपको शुरुआत में बताया था, अभी आप इसका N eight D C T variant देख रहे हैं, बारह लाख सोलह हज़ार एक्स शोरूम प्राइस है और चौदह लाख की पड़ती है आपको ऑन रोड Lucknow. अगर आप भी लेने का प्लान कर रहे हैं तो आप S S Hyundai electric Vip road Lucknow पे जाके विजिट कर सकते हैं। स्क्रीन पे आपको नंबर एंड लोकेशन शो हो रही होगी। मैं Priyansh मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।